हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। India DTH help YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मेरा नाम है अजीत कुमार। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा nosignal क्यों लिखता है और दोस्तों क्या प्रॉब्लम हो जाता है। तो चलिए आपको इस वीडियो को एंड तक देखना होगा, तभी आपको समझ में आ जाए कैसे आप लोग कहाँ पे प्रॉब्लम हुआ है nosignal का। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि कैसे आप लोग उस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं मिनटों में। तो वीडियो को एंड तक देखिए, आपको मालूम चल जाएगा। और दोस्तों, आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब वाला बटन आपको मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर सब्सक्राइब कर ले। तो फाइनली दोस्तों, हमारा जो छतरी है यहाँ पे लगा हुआ है और हम यहाँ पे दोस्तों ये मेरा प्रॉपर तरीके से डी डी फ्री डिश पे सेट है। तो इसमें दोस्तों nosignal प्रॉब्लम क्यों आ रहा है, तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे बता दूँ कि आपका जो ये स्टैंड आप देख रहे हैं, इसको 90 डिग्री के एंगल पे सेट होना चाहिए। तो जब तक ये आपका 90 डिग्री के एंगल पे स्टैंड सेट नहीं होगा तो आपका जो सिग्नल है वो प्रॉपर तरीके से कैच नहीं करेगा। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरा ये दीवार उठा हुआ है, लेकिन फिर भी मेरा जो छतरी है वो प्रॉपर तरीके से चल रहा है। यहाँ पे देखिए ये सन डायरेक्ट का छतरी लगा हुआ है और यहाँ पे जो कि मेरा डी डी फ्री डिश है वो प्रॉपर तरीके से चल रहा है। आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखा देता हूँ। और दोस्तों आप लोग कहते हैं कि सोनी पल कलर्स रिश्ते 36 चैनल आ रहा है, तो ये एल एन बी के प्रॉब्लम से ये होता है। दोस्तों इसका स्क्रू एंगल जो है ये गलत हो जाता है, तो आपका जो सोनी पल हो गया, कलर्स रिश्ते, ये सब नहीं आता है। दोस्तों ये स्क्रू एंगल एकदम सही है, देख सकते हैं इसका जो स्क्रू एंगल है इतना नहीं रहना है, रहना चाहिए, इतना नहीं रहना चाहिए। दोस्तों इसका स्क्रू एंगल है इतना रहेगा तो आपका जो चैनल है वो सभी चैनल चलेगा। तो फटाफट से आपको दिखा देते हैं। ये कनेक्टर आप जो देख रहे हैं इसमें जंग लग जाता है तो nosignal, जो कि nosignal प्रॉब्लम आने लग जाता है। देख सकते हैं एकदम साफ सुथरा है ये कनेक्टर, और यहाँ पे लूज होने के कारण भी आपका जो nosignal है वो आ जाता है। तो आप क्या गलती करते हैं, nosignal आ जाएगा तो आप पहले ही छतरी को हिला देते हैं। पहले आप एक बार चेक कीजिए कि ये प्रॉब्लम कहाँ से हो रही है। तो सबसे पहले आपको ये कनेक्टर खोलकर चेक कर लेना है कि इसमें लाइट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ये आप एक बार खोलकर इसको चेक कर लीजिए कि इसमें लाइट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर ये लाइट नहीं आएगा तो समझ जाइए कि आपका जो सिग्नल है वो सही है और ये वायर में प्रॉब्लम है। तो इसको इसमें दोस्तों 12 से 24 वोल्ट के बीच में आपको करंट मिलता है। 12 वोल्ट मिलेगा, 18 वोल्ट भी मिलेगा और 22 वोल्ट यानी 24 वोल्ट भी मिल सकता है। तो आपको ये डीसी वोल्ट मिलता है दोस्तों।
तो यही दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं। चलिए अब सेटर बॉक्स की ओर चलते हैं, वहाँ पे आपको दिखाते हैं कि उसमें क्या प्रॉब्लम हो जाता है कि यहाँ पे करंट नहीं पहुँचता है। तो चलिए हम अपने रूम की तरफ चल रहे हैं और वहाँ पे आपको दिखाते हैं। तो फाइनल तो फाइनली दोस्तों हम अपने टीवी के तरफ आ गए हैं और यहाँ पे दोस्तों वो वायर गया हुआ है, वो देख सकते हैं। और तो फाइनली दोस्तों हम अपने
बिना उनके आशीर्वाद के शादी के बाद कैसे खुश रह पाओ।
अपने टीवी की तरफ आ गए हैं और यहाँ पे देख सकते हैं मेरा एचटीसी का यहाँ पे लगा हुआ है और यहाँ पे देख सकते हैं कनेक्टर मेरा सही है। तो आप पहले कनेक्टर को साफ सुथरे से लगा लीजिए, यहाँ से कनेक्ट होकर वहाँ वायर पे जो वोल्टेज जाता है वो प्रॉपर तरीके से जाएगा तो आपका जो सिग्नल है वो प्रॉपर तरीके से मिलेगा, नहीं तो nosignal प्रॉब्लम आने लग जाता है। दोस्तों ये मेरा सिग्नल देख सकते हैं, आपको सुनाई दे रहा है, देख सकते हैं।
करती रही आपका पोता जो।
इसका मतलब जो दोस्तों जो कि मेरा सिग्नल है वो प्रॉपर तरीके से आ रहा है। दोस्तों ये ठंडे का मौसम चल रहा है इसलिए ये दोस्तों धुंधला देखने को मिल रहा है। तो आशा करता हूँ आपको ये वाली वीडियो पसंद आ गई होगी। तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।